सिमलेस पैटन बनाना है ठीक है तो सबसे पहले आप करोगे कंट्रोल दबा के चलो यह भी कर लेते हम यहां से यह जो की है वो आप आपको दिखे गए यहां पर ठीक है तो आप कंट्रोल दबा के बॉक्स बनाओ एक इससे क्या होगी यह रेक्टेंगल के जगा स्क्वाइर बनेगा अब इसको कंट्रोल क्यू करोगे तो कंट्रोल प्लस क्यूज तो कंट्रोल क्यू करने के बाद क्या होता है यह कंट्रोल कर जाता है अब आप इसको डबल क्लिक करोगे तो आपका यह इसको आप सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हो या फिर इसके उपर डबल क्लिक कर सकते हो तो आपने आप डिलीट को लिए खुले रहा है अब आप इस ट्रैंगल में ये साइड ये साइड और ये साइड इन तीनों साइड को टच करते हुए अगर आप कोई भी डिजाइन बना लेते हुए इनको टच करते हुए ये स्नैप टूल हटा दिया मैंने तो अब मालो में या कोर्नर वाला कोई डिजाइन बनाता हूँ तो मेरा दो साइड तो टच हो गया ओल्रेडी ये वला साइड वी टच हो गया ये वला भी हो गया अब क्यों नीचे वाला साइड बच गया तच करने के लिए लेकिन अभी डिजाइन थोड़ा मैं बड़ा बना जएकता हूँ तगे डिजाइन देखने में भी अच्छा लगया ये यहां से अब जो मर्दी अपने हिसाब से डिजाइंग बनाओ ठीक है अब ये नीचे वाले पोर्शन को भी टच कर वा लिए अब मेरा ओल्रेडी तीन और जगह पे तच हो चुका है तीनों साइड पे ठीक है आप जो लास्ट वाले पॉइंट है ना वहां जाके क्लिक कर जाएं जहां से शुरू कर रहे हैं वहीं पे खतम कर रहे हैं अब इसको मैंने स्लेक्ट किया अब स्लेक्शन के लिए अगर मैं ऐसे कर दूंगा तो मेरा प्रेंगल भी स्लेक्ट हो जाएगा अगर ट्रैंगल को ड्रीक्ट करना है तो सिफ्ट दवा के आप ट्रैंगल के ऊपर दुबारा क्लिक कर दे अब आपका ट्रैंगल ड्रीक्ट हो गया है कैसे पता चलेगा इसको उठा के आप इदर ले आके देखो होगे यह एक method है पर यह method आपको दिखता नहीं है तो आप confused करते हैं तो दूसरा method है कि आप इसके उपर जाके right click करके इसको lock कर दो तो triangle आपका lock हो गया उसके बाद आप select करोगे तो आपको cable उपर का design select करोगे इसके बाद आप इसको weld करो उसके बाद आप यहां पर right click करके इसको unlock कर लो तो फिर सारे को select कर लो फिर यहां जाके intersect कर दो और इसको side पर निकाल लो अब इस चीश को आप delete कर सकते हो अब इसको black color से आपने color किया अब यहां पर right click करके outlining हटा दी और इसको हमने इधर पल्टा control दवा के ठीक है control दवा के नीचे पल्टा तो यह diamond सा एक structure बन गया अब इस structure को मैंने weld कर दिया और 45 degree में rotate किया उसके बाद इसको left click करके पकड़ा control दवाते हुए और right click करके left click को छोड़ दिया तेक है उसके बाद control आर दवाते चले गए तो वही चीज़ रिपीट हो जाई है इसके बाद इनको select किया और इसको weld कर दिया अब नीचे की तरब भी same करते हैं control दवा के left click से drag किया राइट क्लिक किया left click छोड़ा उसके बाद फिर control आर यह हमारा डिजाइन बने गए क्लिर आप जो भी बनाओगे बहुत अच्छा डिजाइन बनेगा पैटन के बहुत आपको 25-25 बनानी अभी फिलाल इसको हम save करते हैं कैसे वो भी देख लो अगर इसको मेरे को add-off stock में sell करना है या subtle stock में sell करना है क्योंकि यह original design है यह आपका design है आप इसको किसी को sell कर सकती है ठीक है अगर आपको online sell करना है तो उसके लिए इसको हम रखते है 62.5 by 62.5 ब्लाक और वाइट इमेज के लिए बता रहा हूं अभी किस इमेज के लिए इतने में आपका बिल्कुल accept कर लेगा without any rejection ठीक है कोई rejection नहीं आएगी आपको insights में अगर आप पूरा रूल सोलो करके बनाओगे design तो clear है अब इसको आप कैसे करोगे control as कर दो इसको मालो मैं यहाँ save करता हूँ देखे यह 198 नमबर है नहीं 298 यह 299 नमबर हो गया यह CDR form save लेकिन CDR form को वो लोग accept नहीं करते तो वो करते हैं या तो jpg या eps उसके लिए आप file में जाओगे export करोगे अभी आप लोग डिजाइन बना रहे हो तो आप लोगों को भी कोसिस यह रखनी चाहिए कि आप design उस सिब भी करते जाओ क्योंकि 25 तो बनाए हो कि कम से कम 25 तो डाल दो subtle stock में या in में ठीक है और 25 को फिर कभी time मिलता है डालते रहो ठीक है क्योंकि अभी practice ही कर रहे हूं अब आप मैं इसको jpg में convert कर रहे हैं export किया अब यह मैंने 62.5 लिया हुए है लेकिन अगर jpg इस size का बना देगे तो बहुत बड़ा बन जाएगा तो हम क्या करते हैं इसको 40 40 percent में कर देते हैं यहां पर 40 टाइप कर दो कि अब यह थोड़ा time लेगा आपका क्योंकि 62.5 का processing स्टार्ट होगी थी पर अभी मैंने इसको 40 percent में कर दिया आप यह computer ही लगता है and कर गया नहीं नहीं आ गया अब यहां से मैं इसको थोड़ा सा change करता हूं और से इसके उपर डालता हूं या फिर वो जो पिछला मेरा setting था वह ले रहा है तो हम डेंस time में डाला तो आप देखो यह 25 हो गया है ठीक है यह 40 percent आगया है अब इसको आप okay कर दिया सेव हो गया तो यह मेरा jpg सेव हुआ जेपीजी को छोटा करके सेव किया हमने 25 है अब यह आप से फिर से आप करोगे export अब की बार आप करोगे इसको eps में eps eps में export करने पर आपको यह dialogue box पुलेगा इसमें आपने यहां पर script level 2 रखना है 8 bit में रखना है और tick पर रखना है और यहां पर 72 क्या हुआ है इसको आप 300 पर रख सकते हैं कि अब इसको आप ok कर दें तो यह हमर एक पीएस में सेव होगी क्लिए रख तो ऐसे बना के आप डिजाइन तीनों format में सेव करते हैं कि जब बन जाएगा डिजाइन तो फिर आपको बताऊंगा कि महां पर आप कैसे सेल करते हो ओनलाइन अगर सेल करना चाहते हो तो क्लिए करते हैं